अरे मैडम, आपका पर्स, अरे मैडम, मैडम, ये आपका पर्स, वहाँ गिर गया था, मेरा पर्स, नहीं, ये मेरा पर्स नहीं, ये मेरा पर्स नहीं, ये मेरा पर्स नहीं, पदानी किसका पर्स उठा ले आए तो, नहीं, नहीं, मैडम, ये आप ही का पर्स है, वहाँ गिर ग मैडम एक पर चेक तो करिये या आप ये का पर्स है विखारी चाल दूराच किती बद्बू हारी तेरे में से ची नड़म ये आप क्या बोल रही है एक तो मैं आपका पर्स वापस कर रहा हूं और उपर से आप मुझे मैं सब जानती तुक जैसे गरीबों को इसमें पका तेरे कोई चाल होगी मुझे लूपने की अब निकल यहां से वर्णा मैं पूलिस को बुला दूँगी और तेरे लेना अच्छा नहीं होगा चल जाना असे यार एक बाद समझ नहीं आई यह पर्स उन्हीं मैडम का था लेकिन वह वापस के नहीं ले रही है कहीं कुछ गडबड तो नहीं है एक बाद भोल के चेक करता हूं यह क्या इसमें तो बहुत सारे पैसे हैं और इसमें एक चिट्थी भी है यह कर पढ़के देखता हूं क्या लिखा है देखो इन पैसे को कहीं फजूल में खर्च मत करना इनने कहीं अच्छी जगह देख करना है किसी से कुछ मांगना अच्छी बात नहीं होती जो किसी दूसरे से पैसे मांगते हैं उनकी कोई इस्सत नहीं है हमेशे याद रखने मैरत में ही बरकत है जिट्धी में लिखा है कि बे फुजूल पैसे खर्च ना करो कहीं ऐसी जगा इंवेस्ट करो कि ये पैसे डबल हो जाए लेकिन मैं ऐसा क्या कर सकता हूँ कि जहां ये पैसे डबल हो जाए कि अलो या था बैन ले लो नहीं चाहिए लेलो नहीं ले लो नो भीया शरे 5 रुपय का है या या नहीं चाहिए चल खर हिंगा से बढ़े लो कितने गा दिया पांच रुपय का है कामकर दो देते साप ये जंडे ले लो अरे तुम तो वही हो ना जो पहले भीक मांगा करते थे हाँ साप देख लो कितने अच्छे लग रहे हो तुम महनत करते हुए भीक मांगना कोई अच्छी बात नहीं होती है और जिसने भी तुमें ये महनत करना सिखाया है ना हमेशा उसका सुक्रियादा करना वैसे ये जंडे कितने के हैं दस रुपे का एक है एक काम करो ये पैसे रखो और ये सारे जंडे मुझे देदी पंदर अगस्ताने वाली है ना चलो ठीक है खुम महनत से काम करना मन लगा के महनत करना मुझे वन मैडम का सच में, शुक्र गुजार होना चाहिए, लेकिन वन मैडम मुझे मिलेंगे कहाँ बहिया, यह आपका पार्सल एक बात बताओ, तुम लोग इतनी महनत करते हो, दिन भर ठकते नहीं हो क्या क्या करे साब, किसी ने महनत करना सिखाया है, इसलिए महनत करते हो चलो बहुत अच्छी बात है, ऐसे महनत करते हो, भगवान एगिन तुम्हारा जरूर साथ देगा वैसे एक बात तो है, आज तुम लोग इतनी वज़े से ही, घर बैठे हमें हमारा समान मिल जाते है इस काम में इजज़त तो बहुत है, लेकिन आज मैं जिसकी वज़े से इस काबिल बनाओं, पता नहीं कभी मैं उससे मिल पाऊंगा के नहीं भाईया, एक जूस दे दो अरे, मैडम, आप और मेरी दुकान में आपको और मैंने आपको पहचाना नहीं मैडम, मैं वही हूँ, जिसका आगे दो साल पहले आपने पर्स गिराया था क्या? तुम? ये दुकान तुमारी है क्या? जी मैडम, लेकिन मुझे आप से बात पूछनी थी हाँ, पूछो? वह पर्स आपका था, लेकिन आपने जोट क्यों बोला कि वह पर्स आपका नहीं है देखो भाईया, मैं चाहती थी कि आप महनब करो और अपनी जिंदेगी बदन करो जो कि आपने वक्षू भी करा, लेकिन आपने जोट क्यों बोला? मैं बस चाहती थी कि मेरे वज़े से किसी गरीब की जिंदेगी बदन जाए जो कि वक्षू भी हुआ है, तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपनी मनसुबम में काम्याब रही हूँ थैंक्यू मैडम, आज मैं जो कुछ भी हूँ, सिर्फ आपकी मुझे से